कि दोस्तों बात करेंगे एस जिटालो प्रैम के बारे में कि यह क्या होता है यह ड्रग किन बीमारियों में चलता है क्या से काम करता है साइड इफेक्ट डोज साभधानिया ड्रग इंट्रेक्शन सब कुछ जानेंगे तो बीडियो को पूरा देखें संपूर्ण जानका रिक करते हैं दोस्तों से पहले रिक्वेस्ट है कि कोई भी दावा लेने से पहले डॉक्टर इसला बहुत जरूरी है और यह जो दबाईयां होती है एंटेट प्रजेंट यह तो खास तो पर डॉक्टर इसला के बिना नहीं लेना चाहिए ठीक है तो एस जिटालो प्रैम एक चे नेक्सिटो 20 आता है और रेसिता और सी प्रैम एस यह कुछ इसके फैमस प्रैंड नेम से हो सकता है और भी आते हो बट उनके अंदर होता क्या है एस जिटालो प्रैम यह एक एंटेप्रजेंट होता है जैसा कि हमने परक्सुटिन को देखा था सेम बैसा ही है इसके अंदर जो इस तरह से काम करेगा कि यह SSRI क्लास का ड्रग होता है मतलब कि सेलेक्टिव सेरोटनिन रियप्टेक इनिवीटर अब यह जो सेरोटनिन रियप्टेक इनिवीटर होते हैं यह बहुत बड़ा टॉपिक है अपने आप में इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा अ हैं एक नूरो ट्रांस्मीटर है जो कि हमारे ब्रेंट की मेंटल कंडिशन को मेंटेन रखता है अलांकि सहरोटनिन यह बहूट अच्छे एक नूरा ट्रांस्मीटर मर माना जाता जो कि खुशी का एसास करता है उसी को हम यह कंट्रोल करता है ठीक है तो जाहिर सी बाते मेंटल कंडिशन्स या बोले चाहिए मेंटल डिसॉर्डर्स मान सी कोई रोग है तो भाँ पर एस जिट अलोप्रेम को चलाएंगे इसका कॉम्बिनेशन भी आता है क्लोना जपैम के साथ मतलब कि नींद की गुली जो आती है उ अभ्यानते हैं कि इसका इस्तमाल कहां कहां किया जाएगा OCD, OCD एक मेंटल स्टेट होती है जिसमें आदमी कोई भी काम को बार बार करता है ठीक है जैसे कि गेस बंद किया नहीं किया कोई कुंडी लगाई नहीं लगा देगा फिर फिर सब करने जाएगा यह लाइट का सब्सक्राइब को लिखा जाता है डिप्रेशन एंजाइटी टिप्रेशन मतलब कि पुरानी चीह को बैटके सोच ते रहना रात दिन सोचते रहना कि ऐसा क्यों हुआ था कोई पैसा का लोस बिजिस में घाटा हो गया साधी की प्रोडम या कोई जगडा कैसी की डेथ डिप अच्छाइटी भविष्च्र में क्या होगा में रसा अच्छा करपाऊंगा नहीं होगा यह सब कुछ एंजाइटी और डिपरेशन दोनों में इसको चलाया जा सकता है कि सिर्पोर से मन को काम नां करना थीक है हमारे ब्रेन को काम डाउन करना तो यह स्तरह से काम करेगा इं और सब चीज बढ़ जाती है तो हात थी के हात करों में एठन भी होने लगते है उसको भी कंडॉल कर सकता है इस संद्रॉम संदिश्या होती ही महलाओं के साथ इनको पहली पहली बार या भी नया पीरेट्स आना श्रू होते हैं और उनको क्या सोचते रहते हैं अपने ही मन म है इसके अगर किसी को लट होती है वो इसको आप छोड़ा देते हैं तो कुछ बिड्रोल्स आती है कुछ दिक्कत है आती है अदमिक साथ ठीकर ना तो खिचाव होता है बोडिक अंदर तो उसको भी कंट्रोल के लिए एकसल प्रेम को दिया जा सकता है अगर किसी को होना है छोड़ो दिया है अब बेचर नहीं हो रही है घबराट होने लगी है तो आप एस डिलोप्रेम देंगे तो उसको एक तकलीफ नहीं होगी ठीक है यह होगा इसके किस यूजेस बात करेंगे कुछ ट्रग इंट्रेक्शन की अगर इसको दिया जा रहा है एस डिटालोप करते हैं ठीक है दिक्कत कुछ नहीं होगी लेकिन इफेक्ट ही कम हो जाएगा ठीक है और यहां पर दोस्तों है फैने वर्विटोल है बॉर्फरेन है यह सब फ्रूसरमाइड है यह सब दवाईयां जो है नहीं चलाई जा सकती है एंसे ड्रग्स होती है कुछ परिस्टामोल यह सब दवाईयां बहुत साबधानी फूर्वक लिखी जाती है अदर्वाइज आपस में इंट्रेक्ट करते हैं ठीक है तो यह होगा इसकी कुछ ड्रेग इंट्रेक्शन बात करेंगी कुछ साबधानियों की कि अगर कोई एस जिटालो प्रेम की टेबलेट खा रहा है तो उसको क्या साबधानिया रखना चाहिए तो इसको खाने बाद थोड़ा सा sedation आएगा तो मस्धिन पर काम करना नहीं है कई पर चल गाए उपर असी बांद के तो वहाँ पर नहीं चाड़ना ठीक है या कोई ऐसकाम जो कि रिस्की है वहाँ पर नहीं जाना को ड्राइविंग आएगा लूशू सूक्ञेजासूख हो जाएगा इसमें भी सेक्स सेक्स्वाल रिजाइने की कमी होगी मतलब क्या सेक्स कने क honey करेगा अगर लेती है तो उनकी बैजाइने के अंदर सी को यह तो sì है तो भूट राइनेथ हो तो चाहें तो शुरूब में इनिशाइल लेवल पर डिप्रेशन एंजाइटी यह तो दस मिलीग्राम की टैवलेट दी जा सकती है शुरूब में ठीक है दिन मर्भ में एक गुली देना खाने से पहले ले सकते हैं काने के बाद ले सकते हैं रात में ले तो ज्यादा अच्छा सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियो आपको सुबह शाम मिलते रहेंगे जो आपके काम आएंगे तो आप देख रहे थे ग्यानियर्द मेडिकल चैनल मैं हूँ शिवाम तो मैं मिलता हूँ अगले वड़ी दोस्तों चेहन बंदे मात्रा